हेलो गाईज आज हम बात करने वाले हैं एश्योर के प्यूरिफाइंग क्लेंजर प्लस टोनर की तो गाईज यह देखिए एश्योर का यह है प्यूरिफाइंग क्लेंजर प्लस टोनर यह भरपूर मातरा में इसमें गुलाब जल और आपको टी सी डॉयल मिलेगा और यह स्कीन तो बहुत ही अच्छा जो रहता है रिजल्ट वह बहुत अच्छा मिलता है मैंने खुद यूज किया जिनको जैसे कई गर्ल्स रहती है उनको जैसे प्रॉब्लम भैता है अगर वो मेकप लगाती है उसके पाद रिमूवल यूज करती है तो उनके फेस में मतलब थोड़े दाने होने लगते हैं अगर उसकी बजाय मार्केट के रिमूवल की बजाय अगर आप यह यूज करते हैं तो बहुत अच्छा रिजल्ट है गाईज ट्रस्ट मी इट वार कि थोड़ा डस्ट लगता है थोड़ा थोड़ा कंकर टाइप कुछ लगता है पल्यूटेंट्स जो रहते हैं फेस की पूरी तरीके से निकालता है गाइस सही मैं बहुत अच्छा प्रोडक्त है मैंने खुद यूज किया है तब ही आपको बता रही हूं और यह देखिए एश और आप अपने फेस पे सर्कुलर मोशन में लगाईए और उसके बाद थोड़ी देर रहने के बाद आप इसको वाइप कीजिए कॉटन या फिट टीशू से और यह देखिए इसमें लिखा है सूटेबल फॉर ऑल स्कीन सभी स्कीन के लिए बहुत अच्छा प्रोड़क्त ह इसमें इंग्रीडियन्स भी बिल्कुल नेचरल इंग्रीडियन्स है गाईज मैंने सभी इंग्रीडियन्स पड़े बहुत ही नेचरल और बहुत ही अच्छा प्रोड़क्त है इसमें बिल्कुल भी किसी भी केमिकल या फिर किसी भी चीज का इस्तमाल नहीं किया गया है किस तहों एज रहती है लेकिन तो भी उनके स्कीन पर कुछ ऐसा एफेक्ट आजाता है जिसके पूढ़े थे लगने लगते है तो यह प्रॉड़क्त उनके लिए बहुत अच्छा है और आपको जैसे कुछ जैसे आप मार्केट से प्रॉड़क्त प्रॉडक्त प्लाता है उसमें जैसे आपको कुछ pimples हो जाते हैं या फिर जैसे आप कुछ cream यूज करते हैं उसके बजाए अगर आप इसको यूज करेंगे तो बहुत अच्छा है काई यह सारे मैंने खुद ने यूज किया है बहुत अच्छा प्रोड़क्त है और इसके बारे मैं आपको और डीटेल में जाना है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बैल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप में हमारी जो आगे आने वाली वीडियो है उसकी न्योटिफि कीजिए और जो तको नहीं आया वो डिसलेक भी कर सकते हैं तो और जैसे आपके फेस में थोड़े ब्लैक हेड्स हो जाते हैं उसको भी निकालने का काम करता है ये प्रोड़क्त सही में बहुत अच्छा है और देखिए आप इसमें लिखा भी हुआ है ये देखिए गाइस म तो आप तो जानते ही है कि जो गुलाब जल रहता है वो अपने फेस के लिए कितना अच्छा है तो वही इसमें भी वही डला हुआ है और ये प्रोड़क्त सच में बहुत अच्छा है मैं इसको आपको ओपन करके भी दिखाती हूं एक कॉटन ले लीजिए और ये देखिए ये बस थोड़े से में हो जाता है आराम आराम से ये देखे गाइस मेरा हाथ है अभी इसमें धीरे धीरे वाइप करते हैं लगा के देखते हैं क्या हुता है बिल्कुल बहुत अच्छा क्रीम है इसकी ज्यादा स्मेल भी नहीं है और इसकी जो थोड़ी सी स्मेल हो इतनी अच्छे लगती है गाइस ऐसा लगता है दिन बर लगाते ही रहो और जैसे अभी लगाने के बाद ये आपके स्कीन को पूरा मॉस्चराइज कर देता है आपक इतना गंदा हाथ था मेरा तो जितनी भी डस्ट थी मेरे हाथ में सबको निकाल दिया है गाइस यह देख सकते हैं आप किता ब्लैक हो चुका है यह कॉटन जो था वाइट से ब्लैक हो चुका है तो सोचिए जरा सा कि यह सही में डस्ट को रिमूव करने का काम करता है यह प्ージभ आइज जर टो सकते हैं गल्यकोष थROइचा वाद्धि notorious सबकेता हैं पर लोड़े मेरे करता हैं ऑलते हैं जपको नितनी ज़ रए्वी करता हैं परารık करता हैं यहुर टोस्ट करता हैं ऑलते हैं पर और तो सावित ग्ष्र जिस उल्पा पराता हैं ऑलते हैं एाह पर